Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि रेंज, इंटर क्वार्टाइल रेंज और Quartile DeviationM को कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो डेटा में आपको क्या गिवन होगा, मार्क्स और नंबर ऑफ स्टूडेंट। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट, पहले हम रेंज की बात करते हैं। सी एफ क्यों निकाला ये बाद में डिस्कस करेंगे। सी एफ मैंने आपको मीडियन में लोअर और अपर क्वार्टाइल रेंज निकाली थी, तो वहाँ पे भी हम लोगों ने सी एफ फाइंड आउट किया था। तो पहले हम रेंज निकाल लेते हैं। रेंज सबसे इजी होती है। रेंज क्या होता है formula, greatest value minus smallest value. तो यहाँ क्लास इंटरवल में ग्रेटेस्ट वैल्यू कौन सी होती है, जो अपर लिमिट है लास्ट क्लास इंटरवल की। अपर लिमिट कौन सी है, हंड्रेड, ठीक है। और स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या होती है, जो लोअर लिमिट है फर्स्ट क्लास की। लोअर लिमिट क्या है, ज़ीरो। तो रेंज क्या होता है, greatest value minus smallest value. तो हंड्रेड माइनस ज़ीरो कितना आ गया, हंड्रेड। क्लियर हुआ। अब आते हैं इंटर क्वार्टाइल रेंज। अब इंटर क्वार्टाइल रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, Q three minus Q one. Q one क्या होती है हमारी, लोअर क्वार्टाइल, और क्यू थ्री अपर क्वार्टाइल। तो इसीलिए यहाँ सी एफ को हमने निकाला है। तो सी एफ कैसे निकलता है ये मैंने आपको बताया हुआ है, जब मीडियन वाला हमने क्वेश्चन करा था। तो फर्स्ट फाइव, फर्स्ट फ्रिक्वेंसी वही रहती है, फिर हम ऐड करते चले जाते हैं। फाइव प्लस सेवन कितना आ गया, twelve, twelve plus ten twenty two, twenty two plus sixteen thirty eight, thirty eight plus eleven forty nine, forty nine plus seven fifty six, fifty six plus three fifty nine, fifty nine two sixty one, sixty one plus two sixty three, sixty three plus zero sixty three. तो जो लास्ट होता है सी एफ का और जो हमारा एन मतलब एफ का टोटल है, जिसे हम एन से डिनोट करते हैं, वो सेम होता है। अगर आपका टोटल सेम नहीं आ रहा तो आपने मिस्टेक करी है, तो आप अपना कैलकुलेशन चेक कर लेना। तो क्यू थ्री क्यू वन पहले ही निकालना सिखाया हुआ आपने, एक बार रिकॉल कर लेते हैं। क्यू वन का फॉर्मूला क्या होता है, L plus N by four minus C F into H divided by F. तो एन बाय फोर, एन कितना था सिक्सटी थ्री, फोर से डिवाइड करा कितना है फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव। तो अब इस फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव को हम किस में चेक करते हैं, मतलब जो एन बाय फोर आया सी एफ में, तो fifty, fifteen point seven five किसके पास आएगा, ट्वेंटी टू के पास। तो हम कौन सी वाले क्लास मार्क को मार्क कर लेंगे, ट्वेंटी थर्टी वाले को। तो अब इसमें से सब चीज़ हमारी फाइंड आउट हो जाएगी। भाई लोअर लिमिट क्या है हमारी ट्वेंटी एल, ठीक है। एफ क्या है हमारा यहाँ पे टेन, एच क्या है हमारा टेन है, इनके बीच में जो डिफरेंस है टेन। सी एफ क्या होती है, जस्ट जो हमने सेलेक्ट की है क्लास उसके जस्ट ऊपर वाला। सी एफ कितना है हमारा यहाँ ट्वेल्व। तो ये सब लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे मैंने पहले ही फॉर्मूले में पुट कर दिया। अब कैलकुलेशन करनी तो आपको आती है। टेन से टेन कैंसिल हो गया, fifteen point seven five minus twelve three point seven five और ऐड करके twenty three point seven five आ गया। अब आते हैं क्यू थ्री की तरफ। इसमें हम क्या निकालते हैं, थ्री एन बाय फोर। तो थ्री एन बाय फोर आया हमारा one eighty nine divided by four, divide करा हमने आया फोर्टी सेवन पॉइंट टू फाइव। तो फोर्टी सेवन पॉइंट टू फाइव किस में आएगा, सी एफ में देखेंगे हम।
किसमें आएगा? फोर्टी नाइन में। तो ये वाला क्लास मार्क जो है हम मार्क कर लेंगे तो हमारा यहाँ लोअर लिमिट कितनी है? फोर्टी एफ़ कितना है? इलेवन एच कितना है? टेन और सी एफ़ कितना है हमारा? थर्टी एट जस्ट ऊपर वाला होता है उसके जस्ट ऊपर वाला जो हम सेलेक्ट करते हैं थर्टी एट तो वैल्यूज़ क्या डाल दी हमने? फॉर्मूले में डाल दी फॉर्मूला वही है, बस यहाँ थ्री एन बाय फोर आ गया। और मीडियन में खाली क्या होता है? एन बाय टू होता है। तो फॉर्मूला में वैल्यूज़ डाली तो कैलकुलेट करके हमारा कितना आ गया ये? फोर्टी एट पॉइंट फोर आ गया। क्लियर हुआ? ठीक है, कैलकुलेशन तो आप लोग कर ही सकते हैं। अब आ गया इंटर क्वार्टाइल रेंज, जिसका फॉर्मूला होता है Q three minus Q one. अब हमारी दोनों चीज़ आ चुकी है तो वैल्यू पुट कर दी तो कितना आ गया? Twenty four point six five. अब हमें क्वार्टाइल डेविएशन निकालना था, जिसे हम सेमी इंटर क्वार्टाइल रेंज भी बोलते हैं। तो इस क्वार्टाइल डेविएशन का फॉर्मूला होता है Q three minus Q one divided by two. तो क्यू थ्री क्यू वन हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, टू से डिवाइड करना है तो Q three minus Q two कितना है? Twenty four point six five divided by two. तो क्वार्टाइल डेविएशन हमारा कितना आ गया? Twelve point three two five. तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.